नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel SK paramedical classes पर। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, DMLT second year की क्लासेस के लिए जितने भी जो स्टूडेंट्स हैं जो चाहते हैं DMLT की सेकेंड ईयर की क्लासेस लेना, वो रेगुलर बेस पर मेरे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर, चाहे वो आपका YouTube channel का कमेंट बॉक्स हो, चाहे वो इंस्टाग्राम पर चैट बॉक्स हो, चाहे वो फेसबुक पर मैसेंजर की सहायता से, चाहे वो व्हाट्सएप पर मैसेज की सहायता से, सारे के सारे स्टूडेंट्स का केवल और केवल एक ही सवाल इतने दिनों से आ रहा है कि सर आप DMLT second year की क्लासेस कब स्टार्ट करने वाले हैं। तो दोस्तों जिस चीज़ का आपको इंतजार था, जिस चीज़ का आपको बेसब्री से इंतजार था कि DMLT second year की क्लासेस स्टार्ट हों, तो दोस्तों आज आपका वो इंतजार खत्म होता है और आज अपन स्टार्ट करने वाले हैं DMLT second year के लिए biochemistry का सिलेबस डिस्कस करेंगे। उसके बाद में वन बाय वन हर एक टॉपिक पर वीडियो आएगा। कंप्लीट सिलेबस कराने की पूरी पूरी कोशिश जिस प्रकार से DMLT first year के लिए अपन काम करते आए हैं, उसी प्रकार से DMLT second year के लिए भी अपन काम करेंगे। तो चलिएगा आज का वीडियो स्टार्ट करें। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कहते हैं कि हर एक नए काम की शुरुआत करने से पहले भगवान गणेश जी को एक बार नमन कर लेना चाहिए, ताकि आपके जितने भी जो काम हैं, जितने भी एस्पिरेंट्स जो कि आप DMLT second year के हैं वो हमें देख रहे हैं, उनको भी अपन अच्छे से काम कर पाएँ, उनके लिए अच्छे से वर्क कर पाएँ, वन बाय वन हर एक टॉपिक पर वीडियो बना पाएँ, हर एक सब्जेक्ट का क्लास आपके लिए प्रोवाइड करा पाएँ। तो चलिएगा इसी के साथ अपन स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आगाज करते हैं एक नई शुरुआत की, आगाज करते हैं एक नए सिलेबस की। DMLT second year biochemistry का सिलेबस आज अपन डिस्कस करने वाले हैं आपके अपने YouTube channel SK paramedical classes पर। उससे पहले दोस्तों आपसे कहना चाहूंगा, जिस प्रकार से आप DMLT first year की क्लासेस ली थी, उसी जोश के साथ में, उसी जुनून के साथ में और उसी डेडिकेशन के साथ में आप DMLT second year की भी क्लासेस लेंगे। आज आपके लिए एक छोटा सा काम मैं दे रहा हूं कि जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा इस सिलेबस के जो वीडियो है इसको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप्स में शेयर कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुंचाएं, हर एक स्टूडेंट तक इसको पहुंचाएं, ताकि हर एक स्टूडेंट को पता चल सके कि SK paramedical classes YouTube channel पर पुनः DMLT second year की क्लासेज अपन स्टार्ट करने वाले हैं। लाइव आकर भी एक दिन मैं आपसे बात करना चाहूंगा, मुखातिब होना चाहूंगा कि आपसे पूछूंगा कि आप कौन से टॉपिक्स पर वीडियो सबसे पहले चाहते हैं, किन किन चैप्टर्स को कराया जाए सबसे पहले, किस टॉपिक को नहीं कराया जाए सबसे पहले, वो सारी चीज़ें अपन डिस्कस करेंगे कि लाइव के अंदर, जो कि बहुत ही जल्द हो सकता है संडे को हो जाए या फिर हो सकता है वेडनेसडे को हो। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे YouTube channel पर नए हों तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और दोस्तों हमारे सारे के सारे ग्रुप्स के लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, जाकर के वहां से आप हमें ज्वाइन कर लें, ताकि हर एक नोटिफिकेशन, हर एक जितनी भी जो अपनी न्यूज़ें हैं, जितनी भी अपनी जो चाहे वो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के बारे में हो सकता है, चाहे कोई टॉपिक के बारे में हो सकता है, या फिर कोई डायग्राम हो सकता है, उसके अपन सारे के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकते हैं आपको। आप हमारे ग्रुप्स में ज्वाइन हो जाएं ताकि आपको हर एक चीज़ के बारे में पता चल सके, आप हमारे साथ काम कर सकें और हम आपके साथ काम कर सकें। तो देखिएगा आज का सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं। केवल यहाँ सिलेबस ही डिस्कस नहीं करेंगे, आपको सारी चीज़ें पता चलेगा कि BIOCHEMISTRY के अंतर्गत अपन क्या पढ़ते हैं, कैसे पढ़ेंगे, क्यों पढ़ेंगे और कितने दिनों में आपके लिए ये क्वेश्चन पेपर्स, ये जितने भी जो है आपके सिलेबस है वो कंप्लीट कराने की कोशिश करेंगे। तो देखिएगा दोस्तों, सिलेबस डिस्कस करें, टॉपिक should be covered, कितने टॉपिक्स को कवर करता है आपका DMLT 2nd year का syllabus BIOCHEMISTRY का। तो उसके अंतर्गत सबसे पहला टॉपिक अच्छा टॉपिक है, इसके अंदर कम से कम 6 से 7 टॉपिक्स अपन क्लियर करेंगे कार्बोहाइड्रेट्स के अंदर, जिसमें जीजीटी होगा, जिसमें डाइजेशन होगा इसका, जिसमें इसका मेटाबॉलिक होगा, एब्जॉर्प्शन होगा, रीएब्जॉर्प्शन होगा, सारी चीज डिस्कस करने वाले हैं वन बाय वन। सबसे पहला टॉपिक ही अपना कार्बोहाइड्रेट रहेगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, किसी चीज को पढ़ने से पहले उसका अगर बेस आपका तैयार है, उसको अगर आप जानते हैं, इसके बारे में फैमिलियर हो जाते हैं, तो आप उस चीज को अच्छे से पढ़ पाएंगे। उसी का मेन रीजन है कि आज के इस वीडियो के अंदर अपन सिलेबस के साथ साथ आपको इसके टॉपिक्स के बारे में भी अपन नॉलेज देने वाले हैं, ताकि आपको पता चल सके कि अपन किस चीज को किस प्रकार पढ़ने वाले हैं। सेकंड टॉपिक है दोस्तों आपका लिपिड्स। लिपिड्स एक अच्छा टॉपिक है, बहुत ही बढ़िया टॉपिक है आपके DMLT 2nd year biochemistry में बहुत अच्छा कंटेंट रखता है। कई बार कार्बोहाइड्रेट और लिपिड से बहुत 20-20 नंबर के क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं। उसी प्रकार से डाइजेशन पढ़ेंगे, इसके अंदर भी अपन ऑब्जर्वेशन पढ़ेंगे, इसके अंदर भी अपन कुछ इनके टेस्टेज हैं, लेबोरेटरी डायग्नोसिस क्या होगा, डाइजेशन कैसे होगा, ये सारी चीज अपन स्टडी करने वाले हैं लिपिड्स के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट है आपका प्रोटीन्स। प्रोटीन्स के अंदर भी यही सारी चीजें अपन स्टडी करेंगे। बहुत अच्छा टॉपिक है, कई बार इसमें पूछा गया है एल्बुमिन के बारे में, कई बार इसमें पूछा गया है कि प्रोटीन्स का डाइजेशन कैसे होता है, प्रोटीन्स का ऑब्जर्वेशन कैसे होता है, इसका लेबोरेटरी डायग्नोसिस क्या है, वो सारी चीज पूछी गई है। नेक्स्ट है आपका KFT यानी कि किडनी फंक्शन टेस्ट, किस प्रकार से इसमें यूरिन का फॉर्मेशन होगा, किस प्रकार से इसमें यूरिन का सिक्रेशन होगा, किस प्रकार से इसमें अपना क्रेटिनाइन बनता है, क्रेटिनाइन का निर्माण कैसे होगा, फॉर्मेशन ऑफ क्रेटिनाइन, इसके अंदर अपन स्टडी करेंगे। सारी चीजें पढ़ेंगे जो आज तक आप लेबोरेटरीज में काम करते हुए आए हैं, वो सारी चीजों का आपको अब बेसिकली थ्योरेटिकल पार्ट अब आप सेकेंड ईयर में पढ़ने वाले हैं। जी हाँ, थ्योरेटिकल पार्ट जो है आपका, जो BIOCHEMISTRY आपने कई बार परफॉर्म किया होगा, क्रेटिनाइन कई बार परफॉर्म किया होगा, KFT, LFT और आपका कार्डियक प्रोफाइल, सारी चीजें आप परफॉर्म कर चुके होंगे यदि आप किसी एक लेबोरेटरी में वर्क कर रहे हैं। तो उसका अब अपन क्या पढ़ने वाले हैं, एक थ्योरेटिकल वर्जन पढ़ेंगे। सारी चीजें वही होंगी लेकिन उसको एक थ्योरेटिकल वर्जन में पढ़ेंगे, एक सिस्टमेटिक वे से पढ़ेंगे। कोशिश करूंगा आसान से आसान लैंग्वेज, आसान से आसान तरीके से मैं आपको समझा सकूं, क्योंकि दोस्तों जितना ज़्यादा जो मेरा मेन मोटिव होता है वो ये होता है कि स्टूडेंट की माइंड की स्ट्रेटजी के साथ मैं अपना काम करना चाहूँगा। मैं आपसे कि आप कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताएं कि जो लास्ट ईयर यानी DMLT first year की जितनी भी जो क्लासेस थी उनका लैंग्वेज आपको कैसा लगा। अगर उसी लैंग्वेज के हिसाब से आप DMLT second year करना चाहते हैं तो बेशक हमारे इस यूट्यूब चैनल से आप जुड़े रह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हर एक चीज़ को हर एक अच्छे तरीके से अच्छे प्रकार से रिप्रेजेंट करना ही हमारा मेन मोटिव होता है। सेकंड आपका फिफ्थ चैप्टर जो रहेगा इसमें वो रहेगा लीवर फंक्शन टेस्ट, यानी लीवर के लिए अपन कौन कौन से टेस्टेस करते हैं वो सारी चीजें पढ़ेंगे। इसे कहते हैं अपन LFT। LFT के अंदर दोस्तों आपने अगर पढ़ा हो तो आप पढ़ेंगे OT, PT, ठीक है ना, एल्कलाइन क्या होगा इसके अंदर, एल्बुमिन प्रोटीन्स क्या होंगी, वो सारी चीजें स्टडी करने वाले हैं। सेकंड सिक्स चैप्टर नंबर 6 या टॉपिक नंबर 6 है आपका कार्डियक प्रोफाइल, यानी कि CPT कहते हैं इसको शॉर्ट फॉर्म में। लेकिन कार्डियक प्रोफाइल के अंदर अपन सारी चीज पढ़ेंगे, हार्ट से रिलेटेड जितनी भी जांचें होती हैं वो अपन स्टडी करने वाले हैं कार्डियक प्रोफाइल के अंदर। क्लियर? फटाफट से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, साथ के साथ लिख सकते हैं ताकि आपको मिल सके। देखिए आप अगर आपका RPMC का सिलेबस देखेंगे तो आपका जो कार्बोहाइड्रेट्स है ना, इसके अंदर कई सारे टॉपिक्स दिए हुए हैं। उन टॉपिक्स को अपन कहाँ स्टडी करेंगे? अपन स्टडी करेंगे जब कार्बोहाइड्रेट्स को अपन स्टडी करने वाले होंगे। जिस दिन अपन कार्बोहाइड्रेट्स को स्टडी करेंगे उस दिन आपको सारे के सारे टॉपिक्स को वन बाय वन आपको जिस प्रकार से पढ़ने वाले हैं उस प्रकार से उनको क्या करेंगे, व्यवस्थित करके आपके लिए बता दिए जाएंगे। सेकंड है आपका एंजाइम्स के बारे में पढ़ेंगे, पैनक्रियाज एंजाइम क्या होते हैं, गैस्ट्रिक एंजाइम्स क्या होते हैं, वो सारी चीज एंजाइम्स के बारे में अपन स्टडी करेंगे आपके टॉपिक नंबर 7 में। नेक्स्ट है आपका topic number 8, chemistry of blood composition and the importance of the different constituents, HB and biosynthesis and porphyrias and its composition and diagnostic significance. ये सारी चीज पढ़ने वाले हैं। केमिस्ट्री ऑफ ब्लड क्या होती है, किस प्रकार से कंपोजिशन होती है इसकी, इंपॉर्टेंस क्या है इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स का, डिफरेंस क्या है इनके अंदर, HB क्या है, बायोसिंथेसिस क्या है, वो सारी चीज अपन स्टडी करेंगे। लेकिन आपको उस स्टडी से पहले मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, मैंने आपको एक काम दिया है। अगर आप उस वर्क को अच्छे से करते हैं, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपके दोस्तों में शेयर करते हैं, आपके फ्रेंड्स में इसको शेयर करते हैं, लाइक करते हैं, तो दोस्तों जितना ज़्यादा, देखिए हमें कुछ नहीं मिलता इस चीज़ से। आप अगर हमारे इस वीडियो को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करेंगे तो हमें कुछ नहीं मिलता है, केवल और केवल हमें मिलता है आप लोगों का प्यार। अगर आप लोग हमें इससे अप्रिशिएट करेंगे तो हम अच्छे से अच्छा वर्क करने की कोशिश करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा आपके लिए मेहनत करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि आपका एक लाइक, आपका एक शेयर, आपका एक सब्सक्राइब हमें बूस्ट करता है आपके लिए अच्छा काम करने के लिए। तो चाहूँगा दोस्तों, आशा करूँगा कि आप ज़रूर इस काम को करेंगे, लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे, सब्सक्राइब भी करेंगे, ताकि आप और भी ज़्यादा बेहतर हमसे काम करवा सकें। नेक्स्ट टॉपिक आपका रहेगा इसके अंदर Principles of the special investigation like the RNA, ELISA, इनके बारे में अपन स्टडी करेंगे। नेक्स्ट रहेगा आपका टॉपिक नंबर 10, बहुत ही अच्छा टॉपिक है, constituents of the gastric juice and the diagnostic importance. Gastric juice का कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या होते हैं, यानी किससे बना हुआ होता है, इसका इंपॉर्टेंस क्या रहेगा, डायग्नोसिस क्यों करते हैं इसको, कैसे करते हैं और कौन सा टेस्ट परफॉर्म किया जाता है इसके लिए। नेक्स्ट रहेगा आपका टॉपिक नंबर 11, नॉर्मल वैल्यूज क्या होंगी, यानी इसमें देखो कोई एक पर्टिकुलर चीज नहीं बताई गई है, लेकिन अपन सारी की सारी नॉर्मल वैल्यूज देखेंगे जो BIOCHEMISTRY के अंदर अपन परफॉर्म करते हैं। नॉर्मल वैल्यूज क्या रहेंगी, नॉर्मल रेंज क्या रहेगा, आपका इंटरप्रिटेशन क्या रहेगा, क्लिनिकल केमिस्ट्री क्या रहेगी, क्वालिटी कंट्रोल्स। फर्स्ट ईयर का जो पेपर रहा था 2019-20 का, दोस्तों माफी चाहूंगा 2019-20 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस नहीं बना पाया था क्योंकि कुछ ट्रेजरी हो गई थी, इसकी वजह से थोड़ा सा माइंड डिस्टर्ब था, इसलिए आपके लिए 19-20 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस नहीं प्रोवाइड करा पाए। देखिए क्लिनिकल केमिस्ट्री क्या होगी, क्वालिटी कंट्रोल्स 20 नंबर का क्वेश्चन पेपर में आया था आपके क्वालिटी कंट्रोल, ठीक है ना, आपके शायद पैथोलॉजी के पेपर में 20 नंबर का क्वालिटी कंट्रोल आपसे पूछा गया था। इंटरनल एंड एक्सटर्नल क्या होता है क्वालिटी कंट्रोल, वो सारी चीज डिटेल में बात करने वाले हैं इसी YouTube channel SK paramedical classes पर। चाहूंगा ज्यादा से ज्यादा शेयर, सब्सक्राइब और लाइक जरूर करेंगे ताकि हमें एक अच्छा मैसेज मिले आपकी तरफ से कि हाँ स्टूडेंट्स इच्छुक हैं SK paramedical classes पर पढ़ने के लिए। नेक्स्ट टॉपिक है आपका ऑटोमेशन। ऑटोमेशन भी शायद पूछा गया था 5 नंबर में या 10 नंबर में, बहुत ही अच्छा टॉपिक है ऑटोमेशन। ऑटोमेशन में अपन पढ़ेंगे सेमी ऑटोमेशन क्या होता है, एनालाइजर वगैरह सारी चीजें अपन स्टडी करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियोस के अंदर। लास्ट टॉपिक है आपका ट्रेनिंग the technician, किस प्रकार से एक टेक्नीशियन को BIOCHEMISTRY परफॉर्म करने के लिए ट्रेंड किया जाता है, यानी कि कौन कौन सी चीज़ों का उसे याद रखना है कि हमें इस काम को करने से पहले ये करना है, यानी पेशेंट का रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, पेशेंट का डाटा कैसे कलेक्ट करना है, पेशेंट के लिए रिपोर्ट्स का एनालिसिस कैसे करना है, रिपोर्ट्स रेडी कैसे करनी है, रिजल्ट प्रोवाइड कैसे कराना है, सारी चीज़ अपन डिटेल में डिस्कस करेंगे किसके अंदर, ट्रेनिंग the technician के अंदर। फटाफट से आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको पता चल सके कि कौन कौन से टॉपिक्स अपन किस प्रकार से पढ़ने वाले हैं। कोशिश करूंगा इसी कोऑर्डिनेट में आपके लिए सारी की सारी क्लासेस प्रोवाइड करा सकूं। फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लें, फिर देखते हैं नेक्स्ट। तो दोस्तों ये था अपना कंप्लीटली सिलेबस के बारे में डिस्कशन हो गया कि कौन कौन से टॉपिक्स अपन स्टडी करने वाले हैं। आशा करता हूं आपको ये जो सिलेबस है वो पहले से भी पता होगा और आज भी कुछ समझ में आया होगा। जो भी कोऑर्डिनेट के हिसाब से लिखा हुआ था, पहले अपन कार्बोहाइड्रेट को परफॉर्म करेंगे, उसके बाद में प्रोटीन्स को करेंगे, उसके बाद लिपिड्स को करेंगे, फिर अपन KFT, LFT, cardiac profile, ये सारी चीज़ें अपन वन बाय वन स्टडी करने वाले हैं। चलिएगा दोस्तों आज के लिए इतना ही और फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much. यदि आप हो हमारे यूट्यूब चैनल पर नए तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर ऑल के बटन पर क्लिक कर दें। और दोस्तों एक और महत्वपूर्ण सूचना आप सभी के लिए, आपके जितने भी छोटे भाई बहन 6 to 12 study कर रहे हैं, चाहे वो NCERT हो चाहे वो CBSE हो, गौर से सुनिएगा मेरी बात, जितने भी आपके छोटे भाई बहन, आपके कजन्स, आपके नेबरहुड, जितने भी लोग हैं जो 6 to 12 आपकी स्टडी कर रहे हैं, तो प्लीज़ एक और नया YouTube channel SK academic classes के नाम से अपन लॉन्च कर चुके हैं। कृपया आप सभी लोग उस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि आपको भी वहां देखिए आप इंग्लिश पढ़ सकते हैं अगर DMLT second year के हैं, नॉलेज के लिए चाहिए तो फर्स्ट ईयर के हैं, हो सकता है नेक्स्ट ईयर जो अपना जो नया सेशन आने वाला है उसमें इंग्लिश को दोबारा से इंक्लूड किया जाए। मैथमेटिक्स और साइंस की सारी की सारी क्लासेस अपन प्रोवाइड करा रहे हैं। उस चैनल का भी लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और एक वीडियो का लिंक हमारे आई बटन में दिया हुआ है, जाकर के उसका भी आप आनंद लें, जाकर के आप उसको भी अपना प्यार और सपोर्ट इसी प्रकार से दें। Thank you so much, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.